हेलो बच्चों, हिंदी की कक्षा में आप सभी का पुनः एक बार स्वागत है। बच्चों, अगर मैं आप सभी से पूछूँ कि अपने देश की रक्षा तथा विकास के लिए आप क्या-क्या काम कर सकते हैं, तो शायद आप बोलेंगे कि मैं भारतीय सेना में भर्ती होऊँगा और बॉर्डर पे अर्थात सीमा पे दुश्मनों के छक्के छुड़ा दूँगा। मैं ऐसा नेता या समाज सेवक बनूँगा जो भारत से भ्रष्टाचार अर्थात करप्शन और गरीबी को मिटा दूँगा, वगैरह वगैरह वगैरह। तो क्या हम सिर्फ भारतीय सेना में शामिल होकर एक बड़ा नेता बनकर ही देश की सेवा कर सकते हैं? नहीं बच्चों, आप जहाँ हैं, जितने भी उम्र के हैं, आप वहीं से उस परिस्थिति में देश की सेवा एवं उसके विकास में अपना पूरा सहयोग देकर एक जिम्मेदार नागरिक बन सकते हैं। कैसे? अरे भाई, आप अन्न, पानी, पैसा, कागज, पेंसिल और बिजली की बचत कर देश सेवा में अपना भरपूर सहयोग दे सकते हैं। अर्थात आज हम आपकी पाठ्यपुस्तक में आए पाठ बचत का अध्ययन करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि हम व्यक्तिगत बचत कर देश का कैसे सहयोग कर सकते हैं। सर्वप्रथम हम अन्न की बचत बचत सीखेंगे एवं कुछ देश के आंकड़ों से परिचित भी होंगे। बच्चों, भारतीय संस्कृति में अन्न को देवता का दर्जा दिया जाता है एवं थाली में जूठन छोड़ना पाप माना जाता है। बच्चों, आप कल्पना करिए कि एक रोटी या एक व्यक्ति के भोजन के पीछे कितने लोगों का हाथ होता है। मैंने इस छोटे से चित्र के द्वारा आपको समझाने की कोशिश की है। आप समझिए कि एक रोटी जो बनती है वो गेहूँ से बनती है। गेहूँ कहाँ से आता है? किसान अपने खेतों में उगाता है और वहाँ से कटने के बाद वह व्यापारी के पास जाता है। फिर वहाँ से हम खरीद कर लाते हैं, हम चक्की में उसको पिसवाते हैं। फिर उसके बाद हम घर जब लाते हैं तो मम्मी आटा गूंथती है, गैस सिलेंडर का भी प्रयोग करती है, तवे का प्रयोग करती है, पानी का प्रयोग करती है और फिर जा कर के हमें रोटियाँ प्राप्त होती हैं। तो कभी आपने एक रोटी के पीछे कितने लोगों की मेहनत होती है, इस पे विचार किया? अब विचार करिए।
बच्चों, यह अन्न उत्पादन के कुछ आंकड़े हैं और मैं आपको थोड़ी और जानकारी देती हूँ। आपको पता है, अन्न उत्पादन में भारत दुनिया के शीर्ष देशों में से एक है, पर भारत में 40 प्रतिशत अनाज बर्बाद हो जाता है, अर्थात हर साल एक लाख करोड़ अनाज बर्बाद हो जाता है। बताइए, है ना चौंकाने वाला तथ्य? बच्चों, अगर अन्न देवता है तो किसान अन्नदाता है, अतः हमें दोनों का आदर करना चाहिए। चलिए अब हम अपने दूसरे सबसे अनमोल प्राकृतिक संसाधन जल के बारे में बात करते हैं। बच्चों, हम भोजन के बिना एक माह से अधिक जीवित रह सकते हैं, परंतु पानी के बिना हम एक सप्ताह से अधिक जीवित नहीं रह सकते। आप सुबह से शाम तक की अपनी दिनचर्या के बारे में सोचिए कि क्या पानी के बिना हमारी कोई दिनचर्या पूर्ण हो सकती है? नहीं। एक स्वच्छ घर, स्वच्छ शरीर और स्वच्छ भोजन सिर्फ और सिर्फ हमें पानी से ही प्राप्त होता है। अर्थात चाहे वो चाहे वह घर से संबंधित कार्य हो, चाहे वह फैक्ट्रियों से संबंधित कार्य हो, सभी कार्य जल के बिना लगभग लगभग संभव नहीं हो सकता है। चलिए अब हम जल की कुछ उपयोगिता और उसके आंकड़े भी देखते हैं। बच्चों, हमारे शरीर में अर्थात मनुष्य शरीर में सत्तर प्रतिशत जल होता है। अब आप बताओ, अगर हमारे शरीर को सत्तर प्रतिशत जल की आवश्यकता है तो हमें जल पीना ही पड़ेगा। अगर हम पानी की आवश्यक आवश्यक मात्रा शरीर को नहीं पहुंचाएंगे तो हमारा शरीर स्वस्थ नहीं रहेगा, अर्थात जल बहुत आवश्यक है। अब पृथ्वी पर जल कितना है यह देखते हैं। पृथ्वी की सतह पर जल पचहत्तर परसेंट है, लेकिन संतानवे परसेंट जो जल है वह समुद्रों में है। और आपको पता ही है कि समुद्र का पानी नमकीन अर्थात बहुत खारा होता है, जिसका हम उपयोग रोजमर्रा की जरूरत के लिए नहीं कर सकते हैं। केवल तीन प्रतिशत जल ही पीने एवं इस्तेमाल करने के लायक होता है।
जिसमें कुछ हिस्सा हिम के शिखर पर तथा कुछ मिट्टी में मिला हुआ है, अर्थात ज़ीरो दशमलव पाँच प्रतिशत जल ही उपयोग के लिए है। इस बात को हम और सरल तरीके से समझ सकते हैं। जैसे कि आपने देखा, एक बाल्टी पानी में एक चम्मच पानी जितना आप निकालेंगे, उतना ही पानी, सिर्फ और सिर्फ उतना ही पानी पीने के योग्य है इस धरती पे, अर्थात ज़ीरो दशमलव पाँच प्रतिशत जल। यहाँ पर संतानवे प्रतिशत जल है धरती पे, सम, जो कि समुद्रों में है, लेकिन पीने योग्य जल एकदम थोड़ा सा है। तो आप सोचिए, हमें जल का उपयोग कितना सोच समझ के करना चाहिए और उसकी बचत कितनी आवश्यक है। यहाँ तक कहा जाता है कि जो अगला विश्व युद्ध होगा वो सिर्फ और सिर्फ जल के लिए होगा। अब आप इसकी बचत कैसे कर, कर सकते हैं? बच्चों, जब भी आप नहाने के लिए जाइए बाथरूम में तो बाल्टी का प्रयोग करें, शावर का प्रयोग हो सके तो नहीं करें। और जब भी आप अपने स्कूल जाएं और बॉटल में पानी बच जाए तो उसको फेंके नहीं, किसी पौधे में उसका प्रयोग करें, किसी पौधे में डाल दें उसको। और जब भी किसी सार्वजनिक स्थान पे अगर नल खुला हुआ अगर आप देखते हैं तो उसको बंद कर दें। और हाँ, हो सके तो बारिश के पानी को भी इकट्ठा करने के नए-नए उपाय सोचें। और किन-किन चीज़ों की बचत करनी ज़रूरी है? धन की बचत, अर्थात पैसे की बचत। बच्चों, यह श्लोक देख करके आपको कुछ याद आया? अरे भाई, यह श्लोक आपके स्कूल के किसी एक दीवार पे लिखा हुआ है। आप याद करिए, तब तक मैं इसका अर्थ बताती हूँ। अलस्य कुतो विद्या, अविदस्य कुतो धनम, अधनस्य कुतो मित्रम, अमित्रस्य कुतो सुखम। इसका अर्थ है, आलसी को विद्या कहाँ, अर्थात उसको ज्ञान नहीं होता। अनपढ़ अर्थात मूर्ख को धन कहाँ, उसके पास पैसे नहीं होते। और निर्धन व्यक्ति को मित्र कहाँ, निर्धन व्यक्ति के पास मित्रों की कमी होती, उनके मित्र होते ही नहीं हैं। और जिनके पास मित्र नहीं होते हैं उनको सुख कहाँ। अर्थात मनुष्य के पास पैसा अर्थात धन होना बहुत आवश्यक है, लेकिन सिर्फ धन होने से हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं। उसका सही उपयोग एवं बचत करने का तरीका भी हमें अवश्य आना चाहिए।
बच्चों, जब भी आपको कुछ पैसे अपने दादा दादी, नाना नानी या अन्य रिश्तेदारों से मिलते हैं या अपने माता पिता से जेब खर्च मिलता है तो इसे आप बचत कर अर्थात बचा कर इकट्ठा कर समय पर अपने लिए कोई आवश्यक चीज़ खरीद सकते हैं या उस धन का परिवार के सदस्यों के बताए अनुसार उचित उपयोग कर सकते हैं। और बच्चों, आपको तो पता ही है, बच्चे देखकर बहुत जल्दी सीख लेते हैं। अतः माता पिता को भी चाहिए कि वह मित मितव्ययी बने, अर्थात जितना चाहिए उतना खर्च करें, फिजूल खर्ची से बचें। जब माता पिता या घर का सदस्य यह कार्य करता है तो बच्चा भी बचत की आदत को अपनाता है। बच्चों, कागज़ पेंसिल से ही हम पढ़ना लिखना सीखते हैं और छात्र छात्राओं की भाषा में इन वस्तुओं को विद्या माता कहा जाता है। अतः हमें इनका नुकसान करने से पहले एक बार पाप बोध तो ज़रूर होना चाहिए कि विद्या माता नाराज़ हो जाएँगी। और हमें कागज़ पेंसिल की बचत क्यों करनी चाहिए? वह इसलिए कि यह दोनों वस्तुएँ पेड़ों के सहयोग से बनती हैं। कागज़ भी मुख्य रूप से कुछ विशेष पेड़ों की लकड़ी से बनाए जाते हैं, जैसे स्प्रूस, चीड़, विविध प्रकार की घासें एवं बाँस मुख्य रूप से प्रयोग होता है। पेड़ जो काटे जाते हैं वह मुख्य रूप से पेपर के लिए इस्तेमाल होते हैं। कागज़ बनाने में कुछ विशेष रसायन का भी प्रयोग किया जाता है, जिससे पर्यावरण को नुकसान होता है। अतः हम कहीं ना कहीं प्रकृति को हानि पहुंचाते हैं। बच्चों, आपको पता है, पूरी दुनिया में हर रोज कागज़ बनाने के लिए अस्सी हज़ार से डेढ़ लाख पेड़ काटे जाते हैं। अरे, पेंसिल की बचत क्यों करते हैं? चलिए अब पता करते हैं कि पेंसिल कैसे बनती है। बच्चों, ग्रेफाइट की पतली छड़ को दो लकड़ी के टुकड़ों के बीच दबाकर उसे गोंद से जोड़ा जाता है, अर्थात चिपका दिया जाता है। इस प्रकार पेंसिल भी पेड़ों की लकड़ी से ही बनाई जाती है। अतः बच्चों, अब आप खुद सोचिए कि पेंसिल और कागज़ की बचत करना भी कितना ज़रूरी है। और हाँ, अगर आप अपनी किताब, कॉपी, पेंसिल को सही तरह उपयोग करते हैं तो आप कहीं ना कहीं अपनी चीज़ों के एक बड़े अच्छे मैनेजर हैं और चीज़ों की कदर करना जानते हैं और निश्चित रूप से आप एक जिम्मेदार छात्र और छात्रा हैं।
इन चीज़ों की बचत की जानकारी तो हमने ले ली। अब देखते हैं कि बिजली की बचत करना क्यों आवश्यक है। वैसे तो मुझे पता है कि मेरे बच्चों को बिजली की बचत कैसे करनी है, ये पता है, फिर भी हम थोड़ी जानकारी ले ही लेते हैं। बच्चों, इन चित्रों को देखिए, ये चित्र बहुत कुछ कहते हैं। आपके घर में जितने भी डिवाइस हैं उनमें स्टार अर्थात जिसमें स्टार बना होता है उसकी संख्या जितनी ज़्यादा होगी वो उतना ही कम बिजली का उपयोग करता है। दूसरे चित्र में क्या बताया गया है कि जहाँ तक संभव हो सके हाथ से कार्य करें, बिजली के उपकरणों का उपयोग कम से कम करें। और नीचे देखिए दिख, दिखाया हुआ है कि जो उपकरण उपयोग में न हो उनका स्विच ऑफ कर दें अर्थात बंद कर दें। और जो जैसे कि अगर आपके घर में मोबाइल चार्जिंग में है तो उस अगर उसका काम नहीं है, अगर वो चार्ज हो चुकी है तो उसका चार्जर निकाल देना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर हम सिर्फ मोबाइल निकाल देते हैं और और हमारा चार्जर ऑन रहता है अर्थात जलता रहता है तो उसमें कई यूनिट जो है बिजली चली जाती है अर्थात खर्च हो जाती है। नीचे के चित्रों में देखिए, हो सके तो सूर्य के प्रकाश में अपने कमरों में, कमरों के या अपने घरों के खिड़की और दरवाजे को खुला रखिए और पर्दे को हटा दीजिए, जिससे सूर्य की रोशनी बराबर आपके कमरे में आए। और अपने घरों में सामान्य बल्ब की जगह सी एफ एल का बल्ब लगाएं। यह बल्ब 70 से 80 प्रतिशत बिजली की बचत करता है। और हाँ, कभी-कभी प्राकृतिक रोशनी अर्थात नेचुरल लाइट का भी यूज करना चाहिए अर्थात प्रयोग करना चाहिए। कैसे? जब भी आकाश में पूर्ण चांद हो तो अपने परिवार के साथ घर के बाहर बालकनी में या छत पर या घर के बाहर निकले और उस रोशनी में कुछ खेल खेलें। इस प्रकार घर की जो बिजली है उसको बंद कर दें और उतने देर तक तो आप बिजली की बचत कर ही सकते हैं। इस प्रकार बिजली की बचत कर हम दूसरे राज्यों से महंगी बिजली को न खरीद कर अपने राज्य के विकास में सहयोग कर सकते हैं।
बचत के बारे में इतनी जानकारी के बाद मुझे विश्वास है कि मेरे बच्चे इन सभी उपायों द्वारा बचत कर देश का एक जिम्मेदार नागरिक ज़रूर बनेंगे और हाँ, साथ में अपने परिवार, अपने मित्रों को भी बचत करने के लिए प्रेरित करें। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद।